हेलो गाइस, मेरा नाम है सुमित कुमार और आप देख रहे हैं boost yourself we inform you better. तो आज की Video बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है क्योंकि इसके रिगार्डिंग मुझे बहुत सारे मैसेजेस इंस्टाग्राम पर पूछे जा रहे थे कि sir Hindustan Petroleum Corporation Limited का जो अप्रेंटिसशिप का vacancy आता है वो कब आएगा। और जी हाँ, लीजिए, हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉरपोरेशन की तरफ से ये vacancy यहाँ पे निकाल दी गई है। ध्यान रहे ये ऑल ओवर इंडिया नहीं है। यहाँ पर जो विशाखापट्टनम में जो रिफाइनरी है हमारी विशाख रिफाइनरी, वहाँ पर अप्रेंटिसशिप की vacancy निकाली गई है। टोटल नंबर ऑफ vacancy यहाँ पे हंड्रेड नंबर निकाली गई है। डिफरेंट डिफरेंट ब्रांचेस हैं, वो मैं अभी, अभी आप, आपके सामने बात करूँगा कि कौन कौन सी ब्रांचेस एलिजिबल हैं यहाँ पर। और सबसे मेन इंपॉर्टेंट यहाँ बात यह है कि इसका स्टाइपेंड जो होता है बहुत ही अच्छा होता है, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड पर मंथ यहाँ पे स्टाइपेंड आपको देखने के लिए मिलता है। तो चलिए Video को स्टार्ट कर लेते हैं। और हाँ, ये Video बहुत ज़्यादा लेट आ रहा है, मैं माफ़ी मांगना चाहता हूँ। और इसके रिगार्डिंग भी मैं Video और भी बनाता रहूँगा। और प्रीवियस हमारे चैनल पर आप जितनी भी प्लेलिस्ट है हमारी वो देख सकते हैं HPCL apprenticeship के रिगार्डिंग। और अभी जो बी ई एल यानी कि भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड का जो हमारा ट्रेनिंग इंजीनियर और प्रोजेक्ट इंजीनियर का जो पेपर आता है उसको कैसे क्रैक करना है, ठीक है, वहाँ पर कैसे जॉब पानी है, वो भी अभी मैं सीरीज़ उसकी भी लाऊंगा, तो वो भी हमारे चैनल पर ही अपलोड होगी। तो चलिए Video को मैं आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं नीचे आप दिखाई देगा आपको कि Visakh refinery propose to engage hundred number of graduate apprentice training in the field of engineering. तो यहाँ पे मैकेनिकल इंजीनियरिंग, इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स काफ़ी सारे ब्रांचेस हैं, आप यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है। तो चलिए हम इंपॉर्टेंट डेट्स की हम लोग बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे सात एक दो हज़ार तेईस यानी कि सात जनवरी को ये नैट्स पोर्टल पर आना चालू हो गया है इसका एप्लीकेशन। आप चाहें तो भर सकते हैं। इसकी लास्ट डेट जो रखी गई है सात दिन के बाद यानी कि फोर्टीन जनवरी टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री रखी गई है। अभी भी हमारे पास चार दिन शेष हैं, यानी कि पाँच दिन है, हम लोग अच्छी तरह से भर सकते हैं, कोई दिक्कत कोई परेशानी की बात नहीं होगी। हमको केवल अप्लाई का बटन यहाँ पर दबाना होता है, अपने आप हमारा जो फॉर्म होता है वो सक्सेसफुली सबमिट हो जाता है। नीचे हम बात करते हैं तो यहाँ पे देखने को मिलेगा हमें कि डिसिप्लिन बहुत सारी हमको देखने के लिए मिलेगी, ठीक है। एज लिमिट एटीन ईयर्स से ट्वेंटी फाइव ईयर्स तक मैक्सिमम, और एस सी एस टी वालों को यहाँ पर एज एज का रिलैक्सेशन जो होता है वो भी हमें मिलने की उम्मीद यहाँ पर रहती है। क्वालिफिकेशन क्या होना चाहिए, इस डिग्री से आपका पास आउट होना ज़रूरी है जो कि यहाँ पे मेंशन की गई है, और सिक्सटी परसेंट एग्रीगेट के मार्क्स के साथ जो कि जनरल वालों के लिए है, ठीक है। फिफ्टी परसेंट यहाँ पर रखा गया एस सी एस टी वालों के लिए। सबसे मेन इंपॉर्टेंट यहाँ एक बात होती है कि मंथली स्टाइपेंड हमें ट्वेंटी फाइव थाउजेंड पर मंथ यहाँ पर देखने के लिए मिलता है, ठीक है। यहाँ पर सबसे मेन इंपॉर्टेंट बात ये दे रखी है कि candidate who have applied through NATS portal, जो भी नैट्स पोर्टल के थ्रू हमारे जो कैंडिडेट हैं वो अप्लाई करेंगे फोर्टीन तारीख को पहले या तो फोर्टीन तारीख को वो ही कंसीडर किया जाएंगे फॉर सिलेक्शन के लिए। अगर आप इसके बाद अप्लाई करते हैं तो आपको सिलेक्शन नहीं किया जाएगा यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर हम बात करते हैं अगले पेज में, यहाँ पर लिखा हुआ है eligibility रिक्वायरमेंट्स। तो only Indian national are eligible to apply.
ओनली इंडियन जो कैंडिडेट्स हैं वो अप्लाई कर सकते हैं यहाँ पर। ओनली कहाँ से अप्लाई कर सकते हैं हम लोग, नैट्स पोर्टल से ही अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि नैट्स पोर्टल के अंदर ही ये vacancy आती है, ठीक है। और ये अप्रेंटिसशिप होता है एक साल का, यहाँ पे मेंशन करके रखा हुआ है। इंजीनियरिंग जो ग्रेजुएट्स होने चाहिए वो mechanical engineering, electrical, electronics engineering, chemical engineering, civil engineering, ठीक है, instrumentation, electrical engineering, petrochemical, safety engineering, computer science, ऐसी बहुत सारी ब्रांचेस आप अपनी स्क्रीन पर खुद ब खुद देख पा रहे होंगे। सो आपका जो ग्रेजुएशन होना चाहिए वो कंप्लीट होना चाहिए एक चार दो हज़ार बीस के बाद, ठीक है। Onwards are eligible to apply, इसके बाद वाले ही अप्लाई कर सकते हैं। Candidate pass out prior from one four two thousand twenty, यानी कि एक अप्रैल 2020 से पहले जितने भी कैंडिडेट पास आउट हुए हैं वो एलिजिबल नहीं है इस अप्रेंटिसशिप के लिए, ठीक है। और यहाँ पर candidate belong to S C S T और एग्रीगेट्स सिक्सटी परसेंट होना चाहिए उनका, आ, मतलब जनरल वालों का और ओबीसी वालों का, और फिफ्टी परसेंट होना चाहिए यहाँ पे aggregates S C S T P W D वालों का। यहाँ पर एक आपको चीज़ देखने के लिए मिलेगी, कैलकुलेशन ऑफ द परसेंटेज। देखिए यहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट टाइप की आपकी यूनिवर्सिटी होती है, वहाँ पर कहीं पर सी जी पी ए चलता है, कहीं पे जी पी ए चलता है। सो आपका जो लेटर है, ठीक है, मतलब ग्रेड शीट होगी, वहाँ पर आपके फॉर्मूला लिखा होगा कि कैसे आपको सी जी पी ए को परसेंटेज में कन्वर्ट करना है। अगर ये आपका नहीं होगा तो आप वहाँ दिक्कत में फंस सकते हैं, क्योंकि वो कन्वर्ट नहीं कर पाएंगे, तो जो इक्विवेलेंट परसेंटेज होगा वो आपका नहीं हो पाएगा। तो इसका ज़रूर से ज़रूर ख्याल रखिए कि जितना भी आपका सी जी पी ए है वो उसको आपको परसेंटेज में कन्वर्ट करने के लिए एक फार्मूला चाहिए, वो आपकी यूनिवर्सिटी में मिल जाएगा, या तो आप उसकी वेबसाइट पर जाकर वहाँ से इस लेटर को डाउनलोड भी कर सकते हैं। बहुत सारे कैंडिडेट ने ऐसा किया हुआ है। नीचे चलते हैं हम लोग, तो यहाँ पर दिखाई देगा आपको एज का क्राइटेरिया, वो आप समझ ही चुके हैं कि मैक्सिमम आपके होने चाहिए 25 ईयर्स और एज का रिलैक्सेशन आपको मिल जाएगा। सबसे मेन इंपॉर्टेंट बात आपको देखने के लिए मिलेगी सिलेक्शन प्रोसीजर, ठीक है। सो यहाँ पे candidate fulfilling all the above mention eligibility criteria will be called for the interview. Management reserve the right to restrict the number of the candidates. यहाँ पर आपको बुलाया जाएगा, ठीक है, जो भी जो फुलफिल करते होंगे अपनी जो एलिजिबिलिटी है, ठीक है, उसके आधार पर आपको इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। इंटरव्यू will be tentatively, ठीक है, schedule in the month of January 2023। पिछले बार भी जनवरी में बताया गया था, लेकिन फरवरी को इंटरव्यू हुआ था 2022 का, लेकिन इस बार इन्होंने 2023 रखा हुआ है कि इस महीने ही इंटरव्यू होने के चांसेस हैं, ठीक है। और ये ऑल ओवर नहीं है, ये केवल विशाख रिफाइनरी की तरफ से निकाला गया है, यानी कि विशाखापट्टनम में ही आपकी ज्वाइनिंग होगी। So merit list will be drawn on the basis of the academic result of engineering degree score in the interview. ये मैं अपनी Video में बहुत पहले ही बता चुका हूँ, अगर आपने प्रीवियस Video नहीं देखी है तो आप उनको देख लीजिएगा। Final offer for the apprentice training would be subjected to the clearance of clearing of the medical test as per the HPCL standard. हमारे Video में मेडिकल के बारे में भी बताया गया पूरा डिटेल से, आप चाहें तो उसे देख सकते हैं कैसा मेडिकल यहाँ पे होता है, ठीक है।
HPCL की इस अप्रेंटिसशिप को अप्लाई करने का प्रोसेस बहुत ही सिंपल है। यहाँ पे आपको नैट्स पोर्टल पे जाना होता है, MHRD NATS portal में जाके आप यूज़र आईडी और ईमेल आईडी जो भी आप यूज़ करते हो वो आप डालिएगा, देन आप अपना पासवर्ड डालिएगा, देन आप लॉगिन कीजिएगा। वहाँ पर आपको एस्टेब्लिशमेंट रिक्वेस्ट दिखाई देगा, ठीक है। वहाँ पर आपको फाइंड एस्टेब्लिशमेंट में जाके वहाँ पर आपको एस्टेब्लिशमेंट नेम सर्च करना होगा, ठीक है। तो वहाँ पर आप Hindustan Petroleum Corporation Limited जैसे ही वहाँ पर टाइप करके सर्च का बटन दबाएंगे, आपको वहाँ पे अप्लाई का बटन ऑटोमेटिकली वहाँ पे शो हो जाएगा। आपको कुछ नहीं करना है। Once candidate click apply button on the message appears as given below successfully applied for the training program. इसके बाद आपको केवल वेट करना है। जब भी HPCL आपको सेलेक्ट कर लेगी तो आपको मेल के थ्रू ही यहाँ पे देगी। वो मेल जो कि आपका नैट्स पोर्टल पर अटैच होगा उसी मेल पर ही आपको सारे डॉक्यूमेंट्स भेजे जाएंगे या सारी इन्फॉर्मेशन आपको भेजी जाएगी। किस तरीके से भेजी जाती है, अगर आप नए हैं तो हमारे चैनल पर जितनी भी वीडियोज़ हैं आप प्रीवियस जाके देख लीजिए। 2021 एज वेल एज 2022 में जितनी भी अप्रेंटिसशिप आई थी HPCL की तरफ से वो मैंने सभी को कवर करके रखा हुआ है। आप बिल्कुल भी परेशान नहीं होंगे कि आपको करना क्या है। सभी का मैंने डाउट क्लियर वहाँ पे कर रखा है और इस अप्रेंटिसशिप में भी मैं डाउट क्लियर करता रहूँगा 2023 में। यहाँ पर सबसे मेन इंपॉर्टेंट बात ये देखने के लिए मिलती है कि जो अप्रेंटिस है उनका प्लेस ऑफ ट्रेनिंग जो होने वाला है वो विशाखापट्टनम में होने वाला है। अगर आप विशाखापट्टनम के आसपास भी हैं और अगर आप वहाँ पर जाकर ट्रेनिंग कर सकते हैं तो ज़रूर से ज़रूर यहाँ पे अप्लाई कीजिएगा। सिलेक्शन का प्रोसीजर बहुत ही सिंपल होता है। मैंने अपनी यूट्यूब वीडियो में बहुत सिंपल इसको अच्छी तरह से बताया हुआ है, सारी वीडियोज़ को आप देख सकते हैं। और ये ट्रेनिंग पीरियड आपका एक साल का होता है, जहाँ पर ट्वेंटी फाइव थाउजेंड आपको मंथली stipend मिलता है। कोई दिक्कत कोई परेशानी की बात नहीं है। रिजर्वेशन जो कैटेगरी है अपनी S C S T O B C N C जो भी हैं, इनका भी मैंने एक सेपरेट वीडियो बना के रखा हुआ है कि कास्ट सर्टिफिकेट आपको कैसे बनवाना है। और ये जो लिंक आप सामने देख पा रहे हैं इसका भी मैंने लिंक अपनी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप वहां पर जाकर डाउनलोड कर सकते हैं अपने फॉर्म को। एक और बात आप यहाँ पर देख पाएंगे कि candidate are not required to submit hard copy of the application form to the HPCL. HPCL में किसी प्रकार का आपको हार्ड कॉपी नहीं सबमिट करना है। जो भी आपने ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन के दौरान नैट्स पोर्टल के दौरान जो भी अपनी जानकारी भरी होगी वहाँ से वो ये ले लेंगे, ठीक है। कोई दिक्कत की बात नहीं है। अपनी सारे डिटेल्स को आप अच्छी तरह भरिएगा, अदरवाइज आपका फॉर्म रिजेक्ट हो सकता है। Interview call letter will be sent over NATS portal पे ही भेज, आपको भेजा जाएगा। No hot no hard copy will be sent to the candidates. कोई भी हार्ड कॉपी आपको नहीं भेजी जाएगी, नैट्स पोर्टल पर ही आपको सारी जानकारी मिलेगी। इसका रिगार्डिंग जो मेल होगा वो HPCL की तरफ से आपके ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर पर भेज दिया जाएगा। Application with incomplete wrong particulars will be not consider consider नहीं किया जाएगा। आपका ईमेल आईडी मोबाइल नंबर चालू हालत में होना चाहिए, ऐसा नहीं कि बंद पड़ा हुआ है आपका ईमेल आईडी जो भी आपने वहाँ पे नैट्स पोर्टल में रख रख के रखा हुआ है, ठीक है। So HPCL will not be responsible for any loss and non delivery of email. अगर आप गलत ईमेल डालते हैं या फिर मोबाइल नंबर गलत डालते हैं तो HPCL की कोई भी रिस्पॉन्सिबिलिटी यहाँ पर नहीं होगी, ठीक है।
और भी इस पीडीएफ को आप पढ़ना चाहते हैं तो मैं अपनी डिस्क्रिप्शन में इसको अटैच कर दूंगा, आप वहां से जाके पढ़ सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे एक मेन इंपॉर्टेंट और बात है कि reimbursement of second class rail fare by the shortest route for the interview is admissible of out out station, ठीक है, S C S T P W D. ध्यान रखिए यहाँ पे जो हमारा इंटरव्यू होता है वो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू पहले होता था, ठीक है, यानी 2021 में भी हुआ था और 2022 में भी हमारा जो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से इंटरव्यू हुआ है। अभी का सिचुएशन पता नहीं है, ये ऑफलाइन भी हो सकता है, लेकिन दोनों सिचुएशन में आपको जाना पड़ता है। तो रेल का यहाँ पे जो फेयर है वो आपको दिया जाएगा अगर आप जो शॉर्टेस्ट डिस्टेंस को ट्रैवल करते हैं, S C S T P W D वाले जो भी हैं, यानी कि एक स्थान से दूसरे स्थान तक अगर आपका इंटरव्यू जो वेन्यू है बहुत ही ज़्यादा दूर है तो आपको यहाँ पे रेल फेयर मिलेगा HPCL की तरफ से। और इसका ट्रैवल अलाउंस का फॉर्म आपको HPCL की वेबसाइट पर ही मिलेगा, वहाँ से आप अच्छी तरीके से इसको डाउनलोड कर सकते हैं। बट 30 किलोमीटर से कम नहीं होना चाहिए, 30 किलोमीटर से ज़्यादा ही होना चाहिए तो ही आपको ये मिलेगा। और आप नीचे पढ़ सकते हैं, यहाँ पर लिखा हुआ है all the candidates are required to remain updated at each step of the selection process by the visiting NATS portal. अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो अगर आपको मेल भी नहीं आएगा तो अभी आपको नैट्स पोर्टल चेक करते ही रहना है हर दिन में, ठीक है। और यहाँ पर आपको नीचे लिखा हुआ है ईमेल आईडी और फ़ोन नंबर, यहाँ पर आप HPCL को कभी भी कांटेक्ट कर सकते हैं अगर आपको कोई भी क्वेरी या कोई परेशानी हो रही हो। अगर आप हमें कांटेक्ट करना चाहते हैं तो ईमेल आईडी मेरी नीचे दे रखी है और कमेंट बॉक्स में भी आप कमेंट कर सकते हैं और हमारे जो इंस्टाग्राम है उसको फॉलो करके वहाँ पर भी कमेंट कर सकते हैं। मैं हर क्वेरी का यहाँ पे जवाब दूंगा। तो इस तरीके से ये Video यहीं पे समाप्त होता है। आप चाहें तो इस फॉर्म को भर सकते हैं। अगर आप विशाखापट्टनम के आसपास रहते हैं या ट्रैवल कर सकते हैं वहाँ तक, वहाँ पर रह के अप्रेंटिसशिप कर सकते हैं तो आप अच्छी तरह से कर सकते हैं। हमारे Video को आप देख लीजिएगा कि अप्रेंटिसशिप क्यों करनी चाहिए या नहीं भी करनी चाहिए, तो भी मैंने उस Video में अच्छी तरह से बता के रखा हुआ है। तो अभी के लिए इतना ही, और इसके सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में मैं और भी Video में बताता आपको रहूँगा, ठीक है। ध्यान रखिए, हमारे चैनल को जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर लीजिए और इस बेल आइकन को भी दबा दीजिए, क्योंकि आने वाली जो बेल की सीरीज़ है वो आपको अच्छी तरीके से मिलेगी यहाँ पर। और जिन्होंने HPCL 2022 कंप्लीट कर रखा है उनके लिए ये सीरीज़ बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगी। तो अभी के लिए मैं मिलता हूँ आपके साथ एक नेक्स्ट Video में, तब तक के लिए धन्यवाद।